भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है, उसका नाम आपको बताना है। गोदावरी, यमुना, गंगा या फिर ब्रह्मपुत्र। आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं और इसमें से सही उत्तर आपको बताना है। तो चारों विकल्प में से जो सी वाला विकल्प है बिल्कुल सही होगा। भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा नदी है, इसको ध्यान रखिएगा। और इसकी लंबाई को भी आप ध्यान रखिएगा, इसकी लंबाई जो है वो है दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर, दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर, इसको ध्यान रखिएगा। और भारत के भारत में देखा जाए दूसरी जो सबसे लंबी नदी है, ये तो सबसे लंबी गंगा वाली हुई, ये पहले नंबर पे। अगर दूसरी बात करते हैं, दूसरे नंबर पे कौन सी है, तो वो है गोदावरी नदी, जिसकी लंबाई कितना है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। अब इसको ध्यान रखिएगा आप, पहली और दूसरी हमने बता दिया, तीसरी वाला, तीसरी नदी जो है वो ऑप्शन में नहीं है। तीसरी नदी जो है वो कृष्णा नदी है, जिसकी लंबाई कितना है, कृष्णा नदी जिसकी लंबाई होती है, कहीं कहीं आपको मिलेगा चौदह सौ किलोमीटर या फिर चौदह सौ एक किलोमीटर, इसको ध्यान रखिएगा चौदह सौ एक किलोमीटर ये कृष्णा नदी की लंबाई है। तो सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा, और दूसरे नंबर पे है गोदावरी, और तीसरे नंबर पे है कृष्णा नदी, इसको ध्यान रखिएगा। और अगर इसी में जो यमुना और ब्रह्मपुत्र दिया गया है, तो यमुना नदी की लंबाई भी अगर आप जाने तो अच्छी बात है, जानते रहिए आप, तेरह सौ पचासी किलोमीटर है यमुना नदी की लंबाई। और अगर ब्रह्मपुत्र की बात करते हैं, ये क्वेश्चन जो है ब्रह्मपुत्र से भी अलग से आ सकता है, क्योंकि ब्रह्मपुत्र नदी की कुल लंबाई जो है वो है उनतीस सौ किलोमीटर। कुल लंबाई इसकी कितनी है? उनतीस सौ किलोमीटर। जबकि भारत में अगर इसकी लंबाई देखा जाए तो भारत में सिर्फ ये नौ सौ सोलह किलोमीटर है। भारत में कितना है? भारत में नौ सौ सोलह किलोमीटर है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है सबसे छोटी नदी कौन सी है? देखिए नीचे विकल्प दिए गए हैं, इसमें से बताना है सबसे छोटी नदी कौन सी है। अगर आपको ऐसे क्वेश्चन मिलते हैं तो उनमें नदियों की लंबाई आपको पता होनी चाहिए, तो ये बात ध्यान रखिएगा कि किस नदी की लंबाई कितनी है। हमने तीन बता रखी है और इन तीनों में जैसे अभी कृष्णा दे दिया गया तो अभी हमने बताया कृष्णा नदी की लंबाई कितनी है, चौदह सौ एक किलोमीटर। सभी की लंबाई जानते रहेंगे तभी उत्तर दे पाएंगे। तो ये तीसरे नंबर की है। जो भारत की नदियां हैं सबसे लंबी नदी गंगा है, जबकि दूसरे वाले पे हमने किसको बताया, दूसरे वाले पे हमने बताया दूसरी जो सबसे लंबी नदी है वो है गोदावरी, और तीसरी क्या है, कृष्णा नदी। लेकिन इसमें क्वेश्चन है कि सबसे छोटी नदी कौन सी है, तो इन सब में से पहले सबकी लंबाई जान लिया जाए कितनी है, तो हमने इसकी लंबाई बता दिया चौदह सौ एक किलोमीटर। जबकि अगर कावेरी की बात करें तो कावेरी की लंबाई जो है वो है आठ सौ पाँच किलोमीटर। कितना है?
805 किलोमीटर। नर्मदा नदी की बात करते हैं तो नर्मदा नदी की लंबाई जो है 1312 किलोमीटर है, 1312 किलोमीटर। और इसके बाद सोन, जिसे क्या कहा जाता है, सोन नदी बोला गया, स्वर्ण नदी भी बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखते हैं, <clears throat> ऐसे सोन नदी से भी क्वेश्चन बन जाता है। तो अभी हम आपको बताएंगे जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं वो सारे के सारे आपसे बताए जाएंगे। इसमें देखिए सात सौ चौरासी किलोमीटर जो है, 784 किलोमीटर इसकी लंबाई है, जो कि इन चारों नदियों में देखा जाए तो सबसे छोटी नदी है, इसलिए चौथा विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात हम आपको बताने वाले हैं, इसमें देखिए जो सोन नदी है, सोन नदी और नर्मदा नदी, इन दोनों पे ध्यान दीजिएगा। सोन और नर्मदा नदी, ये दोनों, इन दोनों का उद्गम कहाँ से है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखिएगा। ये कहाँ से निकलती हैं, तो ये दोनों नदियाँ जो है ये अमरकंटक मध्य प्रदेश से निकलती हैं, इसीलिए इससे भी अलग से क्वेश्चन बनता है, इसको ध्यान रखिएगा। नर्मदा और सोन नदी ये दोनों कहाँ से निकलती हैं, अमरकंटक से निकलती हैं, तो इससे एक अलग क्वेश्चन बन जाता है। अभी इस पे चर्चा फिर से हम करने वाले हैं। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है भारत का रूर, भारत का रूर किसे कहा जाता है, आपको बताना है। भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहा जाता है, दामोदर, हुगली, गोदावरी या फिर स्वर्णरेखा। आपके सामने चार विकल्प है, तो इसमें जो सही उत्तर है वो आपका ए वाला है, दामोदर को भारत का रूर क्यों कहा जाता है, क्योंकि गोदावरी ये दामोदर नदी बेसिन कोयले की उपलब्धता के कारण ही इसको, इसमें क्या है, बेसिन कोयले की उपलब्धता है, इसीलिए भारत का रूर इसको कहा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। पहले दामोदर नदी को जैसे क्या कहा जाता था, पहले दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता था। उसका मुख्य कारण ये था कि ये इसमें बाढ़ बहुत ज़्यादा आती थी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा विनाश होता था, इसीलिए पहले दामोदर नदी को अपने बाढ़ के कारण इसको क्या कहा जाता था, इसको बंगाल का शोक कहा जाता था। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। <clears throat> अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी नदी थार रेगिस्तान से होकर बहती है। आपके सामने चार विकल्प हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सी नदी थार रेगिस्तान से होकर बहती है, सावित्री, मूठा, लूनी या फिर गिरना। इसमें से सही विकल्प जो है वो तीसरा वाला है। तीसरे में क्या दिया गया, लूनी, इसको ध्यान रखिएगा। इसको साबर, सागरमती, साबर नहीं, सागरमती के नाम से भी जाना जाता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। सागरमती, सागरमती के नाम से भी जाना जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और भी एक चीज़ जान लीजिए, थार रेगिस्तान से होकर बहने वाली नदियों में जो लूनी नदी है सबसे प्रमुख है और यह भारत की एकमात्र ऐसी नदी है जो अंतर्ग्राही नदी है, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे आप ध्यान देंगे हम। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश का त्रिवेणी संगम निम्नलिखित में से किन नदियों के मिलने से बनता है। आप ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का त्रिवेणी संगम निम्नलिखित नदियों में से किस नदी के, किसके संगम का स्थान है। तो ये तो बहुत प्रचलित क्वेश्चन है, आपको पता होगा। इसमें जितने ऑप्शन दिए गए हैं जो सही विकल्प है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें बी वाला विकल्प बिल्कुल सही होगा, क्योंकि यह गंगा, यमुना और सरस्वती के किस संगम का स्थान है, इसको ध्यान रखिएगा। ये तो बहुत प्रचलित है, प्रयागराज के नाम से भी अब जाना जाता है उस स्थान को, जिसे इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी का समागम अरब सागर में है? समागम का मतलब ये होता है इंड्स की बात कर रहा है, इसको ध्यान रखिएगा। कभी-कभी समागम की जगह पे एक और शब्द यूज होता है, मुहाना। मुहाना शब्द भी यूज होता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस नदी का समागम अरब सागर में है? आपके सामने चार विकल्प हैं, नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। इसमें से सही उत्तर जो है वो आपका ए वाला है, नर्मदा नदी का समागम कहाँ पे है? अरब सागर में है, इसको ध्यान रखिएगा। अभी हमने इसके बारे में बताया था, इसकी लंबाई कुल कितनी है? 1312 किलोमीटर। और इसका उद्गम स्थान क्या है? इसका उद्गम स्थान है विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित अमरकंटक, इसको ध्यान रखिएगा। हमने अभी इसके पहले एक दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन में इसकी चर्चा की थी। और अमरकंटक से एक और नदी निकलती है, वो कौन सी है? वो एक नदी जो अमरकंटक से और निकलती है उसका नाम सोन या फिर स्वर्ण नदी है, इसको भी हमने बताया था, इसको ध्यान रखिएगा। और एक बात अगर ध्यान दें तो जो नर्मदा नदी है ये पश्चिम दिशा की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदियों में से एक है, इसको ध्यान रखिएगा। ये सबसे लंबी नदी है जो कि पश्चिम दिशा में बहती है, बाकी और भी नदियां बहती हैं लेकिन ये सबसे लंबी नदी है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सी नदी भारत में पश्चिम दिशा में बह बहती नदी नहीं है? देखिए पश्चिम दिशा में बहने वाली नदियों में अभी हमने एक नदी का नाम बताया जो सबसे लंबी है, वो है नर्मदा नदी, लेकिन और भी नदियां हैं जो पश्चिम दिशा में बहती हैं। आपके सामने जो क्वेश्चन है वो है कौन सी नदी जो नीचे दिया गया है इसमें से कौन सी नदी पश्चिम दिशा में बहने वाली नदी नहीं है, उसका नाम आपको बताना है। नर्मदा, साबरमती, लूनी या फिर कृष्णा, लूनी और कृष्णा, इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा जो पश्चिम दिशा में ना बहने वाली नदियों में से है? तो इन चारों विकल्पों में से सही उत्तर जो है वो डी वाला है, कृष्णा नदी। कृष्णा नदी के बारे में हमने बताया ये तीसरी सबसे लंबी नदी है, जिसमें से दूसरे पे हमने अभी किसको बताया था? दूसरे पे हमने बताया था गोदावरी। और इसकी लंबाई हमने कृष्णा नदी की कितनी बताई थी? 1400 किलोमीटर कहीं कहीं लिखा होता है, कभी कभी लिखा होता है 1401 किलोमीटर, इसको ध्यान रखिएगा। और ये दक्षिण पूर्व में बहने वाली नदी है, इसको ध्यान रखिएगा। ये कहाँ जाके गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है। जबकि और जितनी भी नदियाँ दी गई हैं वो कहाँ पे बहती हैं? वो पश्चिम दिशा की ओर बहती हैं, इसको ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे अब हम ध्यान देंगे। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है हमारा, वह वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? इसमें देखिए चार नदियों के नाम दिए गए हैं, आपको उस नदी का नाम बताना है जिसका उद्गम भारत में नहीं है। चिनाब, ब्यास, सतलज या फिर रावी। इसमें से सही उत्तर आपको बताना होगा। तो चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपका तीसरा वाला है, सतलज।
सतलज नदी का उद्गम जो है वो भारत में नहीं है, ये दक्षिण पश्चिम तिब्बत में समुद्र तल से छियालीस सौ किलोमीटर, सॉरी छियालीस सौ किलोमीटर नहीं, छियालीस सौ मीटर की ऊंचाई से गिरने वाली है। और एक बात ध्यान रखिएगा, इसका उद्गम कहाँ से है? मानसरोवर से निकट राक्षस ताल तिब्बत में है। इसका उद्गम कहाँ पे है? इसका उद्गम मानसरोवर, मानसरोवर के निकट राक्षस ताल तिब्बत से है, इसको ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है हमारा, काबिनी, हेमवती, अमरावती कौन सी नदी की सहायक नदियां हैं? आपको उस नदी का नाम बताना है जिसकी सहायक, मतलब ये काबिनी, हेमवती, अमरावती ये किसकी सहायक नदियां हैं, आपको उस नदी का नाम बताना है। महानदी, कृष्णा नदी, कावेरी या फिर गोदावरी। इसमें से सही उत्तर आपको बताना है। तो इन चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है। इसके अलावा भी उसकी कई सहायक नदियां हैं जिसमें से ये ध्यान रखिएगा इन तीनों का नाम। और इसके अलावा भी तीन या चार नदियां और भी हैं जिसमें भवानी, सुवर्णवती, लक्ष्मण तीर्थ और एक और है सिमसा लोका पावनी। ये नदियां भी उसकी सहायक, उस ये सहायक नदियां हैं किसकी? कावेरी की। इसके अलावा भी काबिनी, हेमवती, अमरावती भी कावेरी की ही सहायक नदियां हैं, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, नर्मदा के आंतरिक, आंत, सॉरी, नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है? अभी हमने आपको बताया था नर्मदा के अतिरिक्त जो अमरकंटक से निकलने वाली नदी है वह सोन, जिसे क्या कहा जाता है? स्वर्ण नदी कहा जाता है। और इसकी लंबाई हमने बताया क्या है? सात सौ चौरासी, मतलब सेवन हंड्रेड एटी फोर किलोमीटर है, सेवन हंड्रेड एट्टी फोर किलोमीटर। इसको भी आप ध्यान रखिएगा, कई जगह पे इसकी ज़रूरत पड़ जाती है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से नहीं मिलती? ध्यान दीजिए, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से नहीं मिलती। आपके सामने चार विकल्प हैं, जो सही उत्तर है आपको बताना है। तो इन चारों विकल्प में से जो बी वाला विकल्प है बिल्कुल सही होगा, क्योंकि सोन जिसे स्वर्ण नदी कहा जाता है ये यमुना से नहीं मिलती है, इसको ध्यान रखिएगा। बाकी जो नदियां दी गई केन, बेतवा और चंबल, ये यमुना से मिलती है। इसके अलावा एक नदी और है सिंध, इसको भी ध्यान रखिएगा। सिंध, केन, बेतवा और चंबल यमुना से मिलती हैं, जबकि सोन नदी जो है अमरकंटक से निकलती है, अभी हमने इसके बारे में बात किया था। और ये कहाँ पे मिलती है? पटना के समीप गंगा से मिलती है। पटना के समीप किससे मिलती है? गंगा से मिलती है। जबकि और नदियां जो दी गई हैं वो किससे मिलती है? यमुना से। और यमुना से मिलने वाली नदियों में एक और नदी का नाम लिख लीजिएगा, यह है बेतवा, सॉरी सॉरी सिंध, सिंध अभी हमने बताया आपको। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी खंभात की खाड़ी में नहीं मिलती? क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, यहाँ थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, लेकिन आप समझ रहे होंगे इसमें क्वेश्चन जो पूछ रहा है वो क्या है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में नहीं मिलती? माही, साबरमती, कोयना या फिर तापी। इन चारों विकल्प में से सही उत्तर आपको बताना है। तो इन चारों विकल्प में मैं आपको बता देता हूँ, सी वाला विकल्प जो है बिल्कुल सही होगा। कोयना जो है वो खंबात की खाड़ी में नहीं मिलती है, इसको ध्यान रखिएगा। जबकि कोयना नदी के कोयना नदी जो है वो कृष्णा नदी की सहायक नदी है, इसको ध्यान रखिएगा। कोयना क्या है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है, जो कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर महाराष्ट्र से, महाबलेश्वर महाराष्ट्र से निकलती है और कराड़ जिले में कृष्णा नदी से जाके मिलती है। किससे मिलती है? कराड़ जिले में कृष्णा नदी से जाकर के मिल जाती है, इसको ध्यान रखिएगा। अभी हमने बताया कृष्णा नदी की सहायक नदी है। और इसके अलावा जो नदियाँ दी गई माही, साबरमती और तापी, ये सब खंबात की खाड़ी में जाकर मिलती हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और भी नदियां हैं जो खंबात की खाड़ी में मिलती हैं, जैसे इधर तो आपके सामने तीन नाम दिए ही गए हैं, माही, साबरमती और तापी। इसके अलावा नर्मदा भी है, इसको भी ध्यान रखिएगा।